हेवरिवान वेलकम बैक टू माइ चैनल तो अभी बहुत ज़्यादा धूप निकला है और अभी मतलब सुबह के सारे दस बज रहा है और हम धूप सेक ने बैठ गए और यह पेच की दिखे पता नहीं प्यान से क्या क्या कर रही है तो दूप में इसलिए बैठे के बहुत जाए करने जाएंगे और मैंने अज पुझा नहीं दिया है कि आमें पुझा दीदी तरहां में पड़ी तो यह प्लान बना रही है दोन मिलके मेरे सथ गुमने जाएगी मतलब टी गार्डन वगरा में मैं सोच रही थी कि टी गार्डन का व्लोग एक बना ही लू तो मैंने अधार्री को पूछेए को मैं नहीं जानती हूा जानती हूँ और वहां देखी इसका मम्मी किया रेगां तुने खुद बनाई यह गया काफी संदरी हुआ है तोहारा आद में वेग्या है पहले हुआ उसको में यह बनाग है तो तो फिर उसने इस पर द्रूइंग अक्छा कि मेर नकल कर रहे हूँ नकल क्यों करती है तु की आग प्लीज एक बोल देना ऐसे शीए प्लीज जल्दी इसने इतना एक एक्टिंग ए आना जिखाते हैं तो वामपी केसे एक्टिंग यह देखे है इसको चिराग़ा के लिए ऐसे एक्टिंग कर रही थी इसको डाटे तो प्रूपर पाजल आई ना लगा कर ऊबूद बने गाई तो इसलिए हम लोग चिराएंगे इतना संद लड़की को तो क्यों चिरा रही है उसका मर्जी उसका आइलेनार उसका काजल तू क्यों कोन होती है चिराने बारी है पूरा सर मेरा करम हो गया इतना दूप है या आगन है आगन है बहुत अदा दूप है या देखे क्या बोली या बोली गाली मत दे इतना गंदा गाली देती है बाप को अपसबैं दिखाना कि अग्राब यह स्काइब के अवाल चलता है ता पासवार्ड के सके दिए बच्चा लोग कितना अच्छ से डांस कर रही है तरह लाइट के बास आजाओ लाइट के बास आजाओ इधर आजाओ लाइट के सामने आओ यह चोटू सा को देखिए चोटू इसका इसका फेस देखो यह पेच्की का ने उसका पेच्की है दो भाई इसके इसमें नयाट है कि इसे इसमें नेट है कि इसमें इसमें घ्ला जाता है कि नेट के बिना कि एफ ayah a ni गाले सुनु सभी बैट धे हराब से शाम के यह समԲगते pm में ब्हुटा बाद मिल्क बाहिए थोड़ा बाक विर मिल्क था 25 था त然后 दोदो पंक पेकेट तक जा नहीं ते ही papa यह पेकेट और यह मसाला है परले खोड़ सा बॉएंड कर लेकिए मैं अचीस का रख दिया अच्छी यह मिल जा थोड़ा ताइम तो लगेगा बॉएल्ड होने में तो बॉएल्ड होने के बाद आपको दिखातू कि यह बॉएल्ड हो रहा है कि यहां देखिए बॉएल्ड हो रहा है हम थोड़ा इसमें पास्ता मसाला भी आइड कर दिया है इसके साथ प्री भी मिलता है एक्स्टा भी आप खड़ीट सकते हो थोड़ा सा टमेटो केचप जो सोस होता ना टमेटो का वह थोड़ा साब एड़ कर सकते हो ताकि अच्छा सा फ्लेवर आए और यह हमारा बनके त्यार हो चुक है तो इसको निकाल लेते प्लेट में और खाके टेस्ट करके देखते कि कैसा बना है यह देखे बनके त्यार हो चुक है तो थोड़ा सा खा लेते है देखे मैं अभी पास्ता खाके आके यह सब सिलाई किया है अभी और थोड़ा सा सिलाई करेंगे क्योंकि अभी ज्यादा बजा नहीं है तो यह देख लो व्यादा नहिंट और आख ज्यादा निये थोड़ा बहुत सिलाई किया अब थोड़ा सा रेस्ट कर लेते फिर थोड़ा और सिलाई कर लेंगे तो अभी थोड़े दिर न Quiर और उळागी अज ज्यादा लंबा वीडियो में शूट नहीं किया है तो आज का व्लोग एपर एंड करते मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में अगर वीडियो पसंद आते हैं लाइक कर देना और अगर आप मेरी चैनल पे नहीं हो तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बाई